जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आज है 28 सितंबर 2024 और आज की जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होंगी और स्टैटिक जीके होंगी वो सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर्स का महत्वपूर्ण सेशन। दोस्तों पहला प्रश्न है, विश्व गर्भ निरोधक दिवस कब मनाया गया है? तो यह मनाया गया है 26 सितंबर को विश्व गर्भ निरोधक दिवस। दोस्तों अब देखो, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 1 से 7 सितंबर को मनाया जाता है। विश्व नारियल दिवस 2 सितंबर को, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस 5 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस 5 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस 7 सितंबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस 7 सितंबर, विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर, हिमालय दिवस 9 सितंबर, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस 10 सितंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय वन शहीद दिवस 11 सितंबर को मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व सेप्सिस दिवस 13 सितंबर को मनाया जाता है और हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। दोस्तों राष्ट्रीय अभियंता दिवस 15 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? तो क्या बोलोगे आप कि 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर, विश्व बांस दिवस 18 सितंबर, विश्व सफाई दिवस 20 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 21 सितंबर, विश्व अल्जाइमर दिवस 21 सितंबर को मनाया जाता है। दोस्तों विश्व गेंडा दिवस 22 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस 23 सितंबर को मनाया जाता है। विश्व फार्मासिस्ट दिवस 25 सितंबर, विश्व गर्भ निरोधक दिवस 26 सितंबर, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो 27 सितंबर को मनाया जाता है। दोस्तों अगला प्रश्न है, हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा पर्यटन मित्र और पर्यटन दीदी पहल की शुरुआत हुई है? तो पर्यटन मंत्रालय के द्वारा। दोस्तों किस मंत्रालय के द्वारा पर्यटन मित्र और पर्यटन दीदी पहल की शुरुआत हुई है? तो पर्यटन मंत्रालय के द्वारा पर्यटन मित्र और पर्यटन दीदी पहल की शुरुआत हुई है। दोस्तों विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो 27 सितंबर को मनाया जाता है। पर्यटन 2024 का मेजबान देश दोस्तों कौन होगा? तो जॉर्जिया होगा। और इस बार के विश्व पर्यटन दिवस का थीम क्या था? तो पर्यटन और शांति इस बार के विश्व पर्यटन दिवस का थीम था मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। तो दोस्तों आप बता दो कमेंट बॉक्स में कि विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया गया है। रक्षा मंत्री कौन है वर्तमान में? राजनाथ सिंह। महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? अन्नपूर्णा देवी। कोयला मंत्री और खान मंत्री कौन है? जी किशन रेड्डी।
गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री कौन है? अमित शाह। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? तो नितिन जयराम गडकरी। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री और रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? तो जेपी नड्डा है मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों, कृषि और किसान कल्याण मंत्री और ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। वित्त मंत्री और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन। विदेश मंत्री कौन है? डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। आवास और शहरी मामलों के मंत्री और बिजली मंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर है। भारी उद्योग मंत्री और इस्पात मंत्री कौन है? एच डी कुमारस्वामी। वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है दोस्तों? तो पीयूष गोयल हैं। शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्री कौन है? जीतन राम मांझी हैं। पंचायती राज मंत्री तथा मत्स्य पालन मंत्री और पशुपालन और डेयरी मंत्री कौन है? तो राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह हैं। बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है? तो डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हैं मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों, नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? किंजरप्पू राम मोहन नायडू। उपभोक्ता मामलों के मंत्री, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री और नवीन और नवीनकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? प्रहलाद जोशी हैं। जनजाति मामलों के मंत्री हैं जुएल ओराव। वस्त्र मंत्री कौन है? तो गिरिराज सिंह हैं दोस्तों वस्त्र मंत्री। रेल मंत्री, सूचना एवं प्रसारण मंत्री और इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव। संचार मंत्री, पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य एम सिंधिया। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? तो भूपेंद्र यादव। संस्कृत मंत्री और पर्यटन मंत्री कौन है? तो गजेंद्र सिंह शेखावत। संसदीय कार्य मंत्री तथा अल्पसंख्यक कार्य मंत्री कौन है? तो किरण रिजिजू हैं मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? हरदीप सिंह पुरी हैं। श्रम और रोजगार मंत्री और युवा मामलों के मंत्री और खेल मंत्री कौन है? डॉक्टर मनसुख मंडाविया। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री कौन है? चिराग पासवान। और जल शक्ति मंत्री कौन है? तो सी आर पाटिल हैं दोस्तों जल शक्ति मंत्री। मेरे प्यारे दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है सिरेबू, सिरेबू इशिबा, सिरेबू इशिबा दोस्तों फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं, कौन? तो सिरेबू इशिबा किस देश के नए प्रधानमंत्री बनेंगे? तो जापान के नए प्रधानमंत्री बनेंगे सिरेबू इशिबा दोस्तों। अब जापान के बारे में हम जानते हैं कि जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो।
जापान की करेंसी क्या है? जापानी येन। जापान के संसद का नाम है डाइट। जापान का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? गुलदाउदी है। जापान का राष्ट्रीय खेल क्या है? जूडो। और जापान और भारत के बीच संयुक्त अभ्यास होता है सैन्य अभ्यास, उसका नाम है सहयोग काइजिंग। और धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास भी भारत और जापान के बीच ही होता है दोस्तों। अगला प्रश्न है, विश्व दूर संचार मानकीकरण सभा की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो अपना देश प्यारा भारत दोस्तों विश्व दूर संचार मानकीकरण सभा की मेजबानी करेगा। कौन करेगा? तो भारत करेगा दोस्तों। और दोस्तों मैंने अभी तुरंत बताया ना आपको कि जापान के प्रधानमंत्री दोस्तों कौन बनेंगे, तो ये बता दो आप कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न है, हाल ही में क्वाड दोस्तों, यहाँ क्वाड हो गया, क्वाड कर लेना। हाल ही में क्वाड समूह ने कैंसर मूनशॉट पहल को मंजूरी दी है। तो ये कैंसर मूनशॉट पहल का क्या उद्देश्य है, क्या है? तो याद रखना, गर्भाशय ग्रीवा कैंसर, गर्भाशय ग्रीवा कैंसर जिसे सर्वाइकल कैंसर के नाम से भी जानते हैं, इसकी रोकथाम करना, पता लगाना और उपचार करना, यही है कैंसर मूनशॉट पहल का उद्देश्य, जिसको मंजूरी दी गई है क्वाड समूह की बैठक में दोस्तों। तो अब जानते हैं क्वाड समूह क्या है। तो भारत ने कैंसर मूनशॉट पहल में 7.5 मिलियन डॉलर दिया है। दोस्तों ये जो क्वाड का शिखर सम्मेलन था ये छठा था और ये कहाँ हुआ है? तो अमेरिका के डेलावेयर में हुआ है। इसमें दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑस्ट्रेलिया के पीएम दोस्तों एंथनी एल्बनीज, जापान के पीएम फूमियो किशिदा और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन शामिल हुए हैं। अब देखो दोस्तों, क्वाड की स्थापना कब हुई? 2007 में हुई थी। क्वाड में शामिल कौन-कौन देश हैं? तो इंडिया है, जापान है, अमेरिका है और ऑस्ट्रेलिया है। क्वाड का उद्देश्य क्या है? तो हिंद प्रशांत क्षेत्र में और उनके इसके देशों को चीन के दखल से बचाना। हिंद प्रशांत क्षेत्र और इसके देशों को, जो हिंद प्रशांत क्षेत्र है और इसके आसपास का जो देश है उसे चीन के दखल से बचाना है क्वाड का उद्देश्य। तो दोस्तों छठा क्वाड शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है? अमेरिका के डेलावेयर में हुआ है मेरे प्यारे दोस्तों। देखो दोस्तों, अमेरिका ने भारत को इस क्वाड समिट के दौरान 297 पूरा अवशेष वापस किए, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण अवशेष है। मध्य भारत से मिली कांस्य की जैन तीर्थंकर की पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी की प्रतिमा और मध्य भारत से प्राप्त बलुआ पत्थर की 10 से ग्यारहवीं शताब्दी की अप्सरा की मूर्ति दोस्तों, इसको भी वापस किया गया है अमेरिका के द्वारा भारत को दोस्तों। तो अमेरिका ने भारत के कितने पूरा अवशेषों को वापस कर दिया? 297 पूरा अवशेषों को वापस कर दिया दोस्तों।
मेरे प्यारे दोस्तों, अब अमेरिका ने तो अमेरिका की राजधानी क्या है? तो वॉशिंगटन है अमेरिका की राजधानी। अमेरिका के राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन और अमेरिका के उपराष्ट्रपति कौन है? तो कमला हैरिसन है दोस्तों। टाइगर ट्रंप अभियान, टाइगर ट्रंप अभियान जो होता है ये भारत और अमेरिका के बीच होता है। उनचासवीं समांतर रेखा अमेरिका और कनाडा के बीच बॉर्डर है। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति रॉबर्ट पियरी है, जो कहाँ का है? तो अमेरिका का है। चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति नील एंगस्ट्रॉम है, जो अमेरिका के हैं, और यह चंद्रमा पर कब गए थे तो ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। संविधान लिखने वाला दुनिया का पहला देश अमेरिका है और ताजे पानी की दुनिया की सबसे बड़ी झील जो है वो सुपीरियर झील है, जो कहाँ है दोस्तों? तो अमेरिका में है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप बताओ कि दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? अगला प्रश्न है, किस एक्टर के नाम को सितंबर 2024 में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है? तो दोस्तों, एक्टर चिरंजीवी के नाम को सितंबर 2024 में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। क्यों दोस्तों? तो देखो, 45 साल के कैरियर में इन्होंने एक सौ पैंसठ फिल्मों की पाँच सौ सैंतीस गानों पर और 24,000 डांस मूवी करने के लिए इनको इस गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया गया है चिरंजीवी का। दोस्तों, अगला प्रश्न है, विश्व फेफड़ा दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व फेफड़ा दिवस मनाया गया है 25 सितंबर को दोस्तों। और थीम क्या था विश्व फेफड़ा दिवस का? तो clean air and healthy lungs for all, ये थीम था विश्व फेफड़ा दिवस का मेरे प्यारे दोस्तों। अब देखो, अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस 7 सितंबर को मनाया गया। विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर को मनाया गया। हिमालय दिवस 9 सितंबर, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस 10 सितंबर, राष्ट्रीय वन शहीद दिवस कब मनाया गया? 11 सितंबर को मनाया गया है। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी, विश्व सेप्सिस दिवस 13 सितंबर, हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया गया। राष्ट्रीय अभियंता दिवस 15 सितंबर को मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस 15 सितंबर को मनाया गया है। मेरे प्यारे दोस्तों दोस्तों इस वीडियो का PDF आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और मैं वीडियो के एंड में आपसे तीन प्रश्न का टेस्ट भी करूंगा, जिसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। देखो दोस्तों, विश्व ओजोन दिवस मनाया गया 16 सितंबर को, विश्व बांस दिवस 18 सितंबर, विश्व सफाई दिवस 20 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 21 सितंबर, विश्व अल्जाइमर दिवस 21 सितंबर को मनाया जाता है। और अल्जाइमर एक रोग है जो हमारे शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, तो ये आप बता दो। विश्व गेंडा दिवस 22 सितंबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस 23 सितंबर, विश्व फार्मासिस्ट दिवस 25 सितंबर, विश्व गर्भ निरोधक दिवस 26 सितंबर और विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया गया है? तो 27 सितंबर को मनाया गया है मेरे प्यारे दोस्तों। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी यानी कि दोस्तों आईफा अवार्ड 2024 की मेजबानी कौन करेगा?
अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी आईफा अवार्ड 2024 की मेजबानी कौन करेगा? तो दोस्तों अबू धाबी करेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने कुछ दिन पहले जयपुर बताया था, तो जयपुर जो दोस्तों है ये आईफा अवार्ड 2025 की मेजबानी करेगा और 24 की मेजबानी कौन करेगा? अबू धाबी करेगा दोस्तों। तो अबू धाबी तो दोस्तों आपका है, ये संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। यूनाइटेड अरब अमीरात की राजधानी क्या है? अबू धाबी। यूनाइटेड अरब अमीरात की करेंसी क्या है? तो दिरहम है। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद बिन जयाद अल नहयान और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं मोहम्मद बिन रशीद अल मख्तूम। अट्ठाईसवें जलवायु सम्मेलन 2023 की मेजबानी दुबई ने किया था। दुबई के अल मिनहाद शहर का नाम बदलकर हिंद शहर कर दिया गया था और महिला कबड्डी लीग 2023 का आयोजन जो हुआ है ये दुबई में ही हुआ है दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में कहाँ धूल मुक्त पहल की शुरुआत हुई है? तो नई दिल्ली में दोस्तों धूल मुक्त पहल की शुरुआत हुई है और दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने इस पहल की शुरुआत की है। दिल्ली की आठवीं मुख्यमंत्री कौन बनी है? तो अतीशी मार्लेना सिंह दोस्तों दिल्ली की आठवीं मुख्यमंत्री बनी है दोस्तों। अब दिल्ली तो देखो ये जितने भी संस्था आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं ये सभी का हेडक्वार्टर जो है ये दिल्ली में है। बस आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से स्थापना याद करना है। जैसे कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में हुई, राष्ट्रीय क्रेडिट कोर की स्थापना 1948 में हुई, भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई, सीमा सुरक्षा बल की स्थापना 1965 में हुई, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना 1969 में हुई। मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न है, भारतीय कला महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ होगा? तो भारतीय कला महोत्सव 2024 का आयोजन जो होगा ये हैदराबाद में होगा और हैदराबाद है मूसी नदी के किनारे दोस्तों। दोस्तों अब देखो आंध्र प्रदेश की, देखो दोस्तों आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती। और हैदराबाद जो दोस्तों है वो कहाँ पर है? तो तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद, याद रखना। और आज हम डिस्कस करेंगे आंध्र प्रदेश के बारे में दोस्तों। आप बता दो तेलंगाना के बारे में कि तेलंगाना में प्रमुख नेशनल पार्क कौन कौन से हैं। तो देखो दोस्तों आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? चंद्रबाबू नायडू। आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? एस अब्दुल नजीर हैं। भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश में विधानसभा सीट है एक सौ पचहत्तर, राज्यसभा सीट है ग्यारह और लोकसभा सीट है पच्चीस। आंध्र प्रदेश की स्थापना एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई थी। कोलेरू झील दोस्तों ये गोदावरी और कृष्णा नदी के डेल्टा पर स्थित है। पुलिकट झील तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की सीमा पर स्थित है। आंध्र प्रदेश की सीमा लगती है तेलंगाना से, कर्नाटक से, तमिलनाडु से, छत्तीसगढ़ से और उड़ीसा से।
श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, पुलिकट लेक वन्य जीव अभ्यारण्य, नागार्जुन सागर श्रीशैलम वन्य जीव अभ्यारण्य, पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। बालाजी मंदिर तिरुपति में है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह विशाखापट्टनम है। दक्षिण मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर सिकंदराबाद में है। दक्षिण तटीय रेलवे का हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम में है। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान राजमुंदरी में है। देखो दोस्तों, आंध्र प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है कुचिपुड़ी और कोलट्टम, और एशिया की अंडों की टोकरी के नाम से जानते हैं आंध्र प्रदेश को मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों ये था हमारा आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। कल मैंने आपसे तीन प्रश्न किया था कि विश्व अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है? इक्कीस सितंबर को। बाराबाती स्टेडियम कहाँ है? कटक में। और पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? तो भूपेंद्र यादव हैं दोस्तों। आज का आपका तीन प्रश्न जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है, भारत तिब्बत सीमा पुलिस की स्थापना कब हुई और उत्तरी ध्रुव पर जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था। तो इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much मेरे प्यारे लाल एवं लालियो।